Welcome to Carb Academy. Today I solve class 7th maths exercise 3.1 all question solution. First question, find the range of height of any 10 student of your class. Exercise 3.1 का जो क्वेश्चन नंबर 1 है क्या बोला है, find the range of heights of any 10 student of your class. देखिए, आपको सबसे पहले हम यहाँ पर हम क्वेश्चन लिख करके रेडी रखे हैं और इस क्वेश्चन के बारे में हम समझाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। Exercise 3.1 बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट हमारा एक्सरसाइज है, ठीक है। इसको ध्यान देना होगा बहुत अच्छे तरीक़ा से। आपको क्या करना है, आपको बोला है फाइंड रेंज करना है। क्या करना है, रेंज। अब रेंज जो है होता क्या है इसके बारे में जानना जरूरी है कि आखिर रेंज क्या है। उसके साथ में any 10 student your class, मान लो आप Class 7 में हो और सेवेंथ में हो तो अपने क्लास में, अपने क्लास में 10 स्टूडेंट को लेना है जिनका हाइट का रेंज बताना है। ये क्वेश्चन का मतलब है। तो सबसे पहले रेंज है, तो हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले हम आपको पहले पढ़ाएंगे कि रेंज का फार्मूला क्या होता है। रेंज का फार्मूला, रेंज का फार्मूला होता है, ठीक है, highest height minus lowest height. क्या होता है, highest height minus lowest height. इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ऐसे क्या होता है, रेंज का फार्मूला हाईएस्ट में से माइनस कर देते हैं लोएस्ट को, कुछ भी हो, हाइट हो, वेट हो या कुछ भी हो। तो यहाँ पर हाइट से रिलेटेड हमारा प्रॉब्लम है, तो यहाँ पर रेंज का जो फार्मूला होगा ये होगा highest, highest height, H I H E होता है, H E I G H T, highest height minus lower, lower height, H E I G H T. ये होता है रेंज का फार्मूला। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को समझ में आ गया होगा। जो फार्मूला होता है रेंज का, हाईएस्ट में से लोअर को माइनस कर दिया जाता है। तो आपको पता कैसे चलेगा कि आपको इसमें हाईएस्ट हाइट और लोअर हाइट पता तो नहीं चलेगा। तो पहले आपको सिर्फ हम फार्मूला याद करने के लिए लिखवा दिए हैं, अब हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करके दिखाते हैं, ठीक है। देखो कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले आप अपने स्कूल में जो क्लास में 10 स्टूडेंट है उनका एक क्या बनाओ, एक उनका मेजरमेंट बनाओ, ठीक है। एक उसका टेबुलर फॉर्म में लिखो पहले, ठीक है। देखो ऐसे लिखा जाता है, ऐसे हमारे पास इंच नहीं है, नहीं तो हम बना देते अच्छा से, थोड़ा सा टेढ़ा टेढ़ा होगा तो माफ़ करिएगा, ठीक है। ऐसे बनाओ पहले ग्राफ है किसका, ठीक है, 10 स्टूडेंट का।
ऐसे कर लिए। यहाँ पर सीरियल नंबर दे दो, ठीक है, यहाँ पर नेम ऑफ स्टूडेंट दे दो, और ये जो बच गया इसमें उनका हाइट लिखो। ये क्या करना है, अपने खुद से इन लोगों का करना है, ठीक है। देखो पहले यहाँ सीरियल नंबर एस लिख के एन ओ लिख दोगे, सीरियल नंबर हो गया। हाइट की बात किया है तो नेम ऑफ, सॉरी पहले नाम लिख लो, name of student, name of student. और यहाँ पर क्या करना होगा, यहाँ सीरियल नंबर, यहाँ नेम ऑफ स्टूडेंट, और यहाँ पर हाइट हो जाएगा H E I G H T, height किस में, इन फीट में, मतलब कितने फीट के वो लोग हैं। सबसे पहले देखो एक बार फिर से समझो क्वेश्चन को, ताकि आप लोग को कोई दिक्कत ना हो। हमें रेंज कर, रेंज निकालना है, फाइंड करना है। कौन सा भाई रेंज, यदि आपके क्लासरूम में टेन स्टूडेंट का है तो उनका हाइट का रेंज निकालो। सबसे पहले क्या करेंगे, सीरियल नंबर से नंबर वन लड़का हो गया, नंबर टू लड़का हो गया, नंबर थ्री लड़का हो गया, नंबर फोर हो गया, नंबर फाइव हो गया, नंबर सिक्स हो गया, नंबर सेवन हो गया, नंबर एट हो गया, नंबर नाइन हो गया, नंबर टेन हो गया। टेन स्टूडेंट हो गए। अब देखो टेन स्टूडेंट हो गए तो नेम ऑफ स्टूडेंट हम जो बना रहे हैं आपको ऐसा ही नहीं बनाना है जैसे हमारा सीरियल नंबर तो एक जैसा होगा। अब नेम ऑफ स्टूडेंट जो है अपने अनुसार जो आपके क्लास में सेवेंथ में जो जो स्टूडेंट है उनका नाम लिख लो। जैसे आपके क्लासरूम में मान लेते हैं अमित है, है ना, राहुल है, पप्पू है, अमर है, और, और क्या नितेश है, और क्या है रवि है, उदय है, अंकित है, संजू है, और एक लड़की का भी नाम ले सकते हो। लड़की का नाम बताओ, आपके पसंद की कौन लड़की है? आरती, चलो आरती, आरती ले लीजिए, ठीक है। ये टेन स्टूडेंट हो गया, ठीक है। अब टेन स्टूडेंट होने के बाद देखो, अब देखो इनका क्या करना है, इनका हाइट देखना है। मान लो अमित है तो ऐसा नहीं कि अमित कितने फीट का है वो लिखना नहीं है, बस आपको लगभग में अप्रॉक्स में लिख देना है कि मान लेते हैं कि अमित का जो हाइट है फोर पॉइंट टू है, ठीक है।
राहुल का जो है फोर पॉइंट फाइव है। उसी तरह पप्पू का फाइव कर दो और अमर का कर दो, अमर का मान लो चार फीट छः इंच कर दो। नितेश का कर दो फाइव पॉइंट टू इंच, रवि का कर दो फाइव फीट, उदय का कर दो चार फीट यानी फोर फीट, अंकित का कर दो फोर पॉइंट नाइन फीट, संजू का फाइव कर दो और आरती को आरती को कर दो कितना फोर पॉइंट सेवन कर दो। ये सब सभी का हाइट है, ठीक है ना। अपने मन से लिखना है, ऐसा नहीं कि हम जैसा कर रहे हैं आपको एग्जाम में भी और क्वेश्चन बनाते समय भी ऐसा ही करना है, नहीं, अपने अनुसार करो, अपने अनुसार लिखो। ये नाम जो है अपने अनुसार लिख लो और लगभग अप्रॉक्स में उनका हाइट लिख लो। ये हो गया। अब इतना तो कर लिए, ये आपको बॉक्स पहले बनाना होगा। उसके बाद आपका क्वेश्चन क्या बोला है, फाइंड द रेंज. अब इसी का रेंज निकालना है, कैसे निकालेंगे, लिखेंगे रेंज is equal to, आपको रेंज का फॉर्मूला पढ़ा दिए ना, क्या पढ़ा है, एच यानी हाईएस्ट, हाईएस्ट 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 ना, एच एच हाईएस्ट क्या होता है, एच आई होता है ना, हमने तो गलती लिख लिया, H I G E sorry अब से लिख लेते हैं, थोड़ा सा वर्ड मीनिंग जो होता है ना उसको अच्छे से लिखना होता है, ठीक ना, नहीं तो मिस्टेक हो जाएगा तो फिर कहोगे सर गलती लिखवा दिए, क्योंकि बार बार हम एच ई से लिख देते हैं, ये याद हो गया है बचपन में इसलिए बार बार लिख देते हैं। <laughs> जो चीज़ बचपन में याद होता है भूलते नहीं कभी, लेकिन गलत है तो गलत होगा। H I G H E S T होता है highest, highest height, highest H E I G H T highest height minus lower, lower height, ये होता है फार्मूला, ठीक है। अब क्या करेंगे, हाईएस्ट हाइट किसका है, इसमें देखो तो किसका हाईएस्ट हाइट है, हाईएस्ट हाइट जो है सबसे लंबी कौन है, सबसे लंबा तो अंकित लग रहा है, अंकित का हाइट नहीं नहीं फाइव पॉइंट टू इंच है ना, किसका, नितेश का, तो हाईएस्ट हाइट जो है फाइव पॉइंट टू है। माइनस लोअर हाइट किसका है, सबसे हाइट कम वाला कौन है इसमें स्टूडेंट देखो तो सबसे कम वाला फोर पॉइंट टू, उसके बाद फोर पॉइंट टू ही वाला सबसे कम है, यानी अमित का सबसे कम है, यानी फोर पॉइंट टू, ठीक है। अब इसमें से माइनस करेंगे, फाइव पॉइंट टू में से फोर पॉइंट टू को माइनस करेंगे कितना आएगा, वन पॉइंट जीरो, कितना आएगा, वन पॉइंट जीरो, यानी वन पॉइंट जीरो फीट क्या है, ये इसका रेंज होगा, ठीक है। इसका क्या हुआ, इस आपके क्लासरूम में जो स्टूडेंट है उनका जो रेंज होगा वो कितना होगा, वन पॉइंट जीरो फीट का, कितना होगा, वन पॉइंट जीरो फीट का, सिर्फ टेन स्टूडेंट का। हो सकता है आपके क्लासरूम में बहुत सारे बच्चे होंगे, लेकिन आपके क्वेश्चन में सिर्फ टेन स्टूडेंट का बात किया था, इसलिए हमने टेन ही स्टूडेंट का बात की है, ठीक है। आई होप कि आप लोग को समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट।